नमस्कार, HDV News में आपका स्वागत है। हाजिर हैं हमारे साथ पत्रकार जी अजय पत्रकार जी। बाबा बालकनाथ इतने क्यों छाए हुए हैं और तिजारा में तो अभी से ही दिवाली जैसी आतिशबाजी देखी जा रही है। अब क्या बताइए कि राजस्थान में BJP को यहाँ बालकनाथ की वजह से ज्यादा फायदा पहुंचा है। देखिए, बिल्कुल इनको दरकिनार किया जा ही नहीं सकता है। अगर एक भी कार्यकर्ता ने मेहनत की है तो उसको श्रेय देना पड़ेगा। बाबा बालकनाथ ने क्या अथक प्रयास, अपने हिंदुत्ववादी चेहरे और अपने प्रबल यहाँ पर जो इच्छा शक्ति है वो दिखाने के साथ साथ ये तय करवा दिया है कि राजस्थान में बम्पर वोटिंग हुई है। दूसरे नंबर पर तिजारा विधानसभा सीट रही, पचासी परसेंट की वोट देखी गई, इससे पहले पोकरण में सतासी परसेंट की। तो राजस्थान में एंटी इनकम्बेंसी क्या बताती है और बाबा बालकनाथ कितने बड़े सांसद हैं, कितने बड़े नेता उभर कर अब सामने आ सकते हैं, जरा दर्शक को बताइए।
देखिए, मैं आपको क्लियर कर दूं, राजस्थान में एक जगह बहुत पुरानी है, ताम, तमाम किले, आमेर के किले, जयपुर, जयपुर की महारानी वसुंधरा राजे, विजय राजे सिंधिया, तमाम लोग, भैरव सिंह शेखावत, एक से एक अच्छी जगह है। रणथंभौर, जहाँ पे युद्ध हुआ रणथंभौर का, हल्दी घाटी, तमाम जगह। मगर इन सब में सबसे ज़्यादा जो इंटरनेशनल लेवल पे जो आज नाम है सिर्फ दो जगहों का, देश आज़ाद हो जाए, वो तिजारा और दूसरा पोखरण। ये दो जगह के नाम बहुत मशहूर हैं। इन जगह पे लगभग सभी प्रधानमंत्री गए हैं। क्यों ना जवाहरलाल नेहरू हो, क्यों ना इंदिरा गांधी हो, क्यों ना अटल बिहारी वाजपेयी, क्यों ना जॉर्ज फर्नांडीज, अलग प्रधानमंत्री नहीं थे और सब अलग अलग ड्रेस में गए। सबसे बड़ी बात है, पोखरण वगैरह ड्रेस बदल बदल के गए। सबका मौन वो है, यहाँ से मौन मैसेज जाता है। पोखरण से मैसेज आया, बुद्ध बुद्धा मुस्कुराए, मतलब विस्फोट हो गया है, परमाणु के दो विस्फोट हुए।
ठीक है।
अटल बिहारी वाजपेयी के समय भी एक कोट पर रखा गया, बुद्धा मुस्कुराए, स्माइलिंग बुद्धा। ऐसे तिजारा का भी आपको बता रहे, तिजारा का संदेश इस देश में हमेशा गया है। भैरव सिंह शेखावत जब जीत करके आए तो चीफ मिनिस्टर बनने की कोई भी संभावना नहीं थी। दो जगह से बोला गया, एक वहां का सट्टा बाजार ने घोषित कर दिया था कि भैरव सिंह शेखावत होंगे, उन्होंने BJP के लिए भी घोषित कर दिया, वहां जीत रहे। दूसरा तिजारा से मैसेज आया कि भैरव सिंह शेखावत चीफ मिनिस्टर होंगे और चीफ मिनिस्टर बने। अब एक नया संदेश आ रहा है पोखरण, इन जगह रिकॉर्ड तोड़ वोटिंग हुई, 85% के नियर अबाउट हुई।
हाँ।
तिजारा में सबसे ज्यादा वोटिंग हुई है पोखरण में और तिजारा में 86% वहाँ, 85% वहाँ। जब जब यहाँ पे मतदान ज्यादा हुआ है तब तब आपको बतलाना है कि देश में हुकूमत का बैरोमीटर है, प्रदेश के हुकूमत का बैरोमीटर है।
1977 में जब कोई संभावना नहीं थी, वहीं पे मीटिंग पे ये कहा गया था कि एक भी सीट नहीं मिलेगी Congress इंदिरा गांधी को, एक भी सीट नहीं मिली थी। तिजारा से ही आवाज़ निकली थी। अब तिजारा से फिर आवाज़ निकल रही है।
हम्म।
अब मैं आपको क्लियर कर दूं कि तिजारा कितनी बड़ी, कितनी महत्वपूर्ण सीट है।
हम्म।
तिजारा वास्तव में वहाँ से जो विधायक रहे, इरमान रहे, इरफान रहे, आरिफ रहे, तमाम लोग रहे, और वो जो सीट भी है वहाँ से लोकसभा से चार लाख से अधिक वोटों से बाबा Yogi आदित्यनाथ जीते थे।
हम्म। हम्म।
चार लाख से अधिक का मतलब समझ लीजिए एक विधानसभा पर लीड।
हम्म।
तिजारा में जस्ट अपोजिट पोजीशन है, वहाँ का जो पहले विधायक थे मुस्लिम थे, BJP से नहीं थे, मगर इस बार तिजारा में ऐसी नेक टू नेक फाइट हुई है और योग और Yogi बाबा बालकनाथ जी ने, Mahant Balaknath जी ने सबको धराशायी करके बहुत आगे निकल गए।
हाँ।
वहाँ की जनता यही कह रही है कि हम विधायक नहीं, सीएम चुन रहे हैं, सीएम चुन रहे हैं,
हाँ।
सीएम चुन रहे हैं।
हम्म।
ताजुब की बात है, वहाँ तमाम जगह जिस समय नारे लगे तो कांग्रेसी कार्यकर्ताओं उन सब ने भी कहा कि यह हुआ कि Congress जिंदाबाद या गहलोत के आदमी या पायलट के आदमी, उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, हम सीएम चुन रहे हैं, यहाँ पे वोट हम उन्हीं को देंगे, बाबा बालकनाथ को। ये एक नई चेंजिंग थी।
हम्म।
अब आपको तरह बाबा बालकनाथ क्या है जान लीजिए।
हाँ।
इनके गुरु जो थे चांद बाबा। अब बाबा बालकनाथ के और चांद बाबा के बारे में बता दे रहे हैं। चांद बाबा उन शख्सियतों में है और बाबा बालकनाथ, एक कांड हुआ था रूप कुंवर का, बाल विवाह वहां होता था, सबसे पहले विरोध चांद बाबा ने किया था। इनके जो गुरु थे, जीवित रहते हुए इनको उन्होंने गद्दी सौंपी थी। हिंदुस्तान में दो लोगों को जीवित रहते हुए गद्दी सौंपी गई, एक अवैधनाथ जी ने अपने रहते हुए गोरखपुर से गद्दी से में सौंपी। मैथमेटिक्स का एक बहुत ही ब्रिलियंट छात्र, गोरखा उसमें पढ़ाने वाला पुरोहित टीचर, दूसरी बात है बहुत ब्रिलियंट, एक बच्चे को सौंपी, एक मतलब यूथ को, लड़के को, और वो थे Yogi आदित्यनाथ।
हम्म।
दूसरी गद्दी इनको सौंपी गई थी। अब आपको बता रहे हैं बाबा बाल बालकनाथ और इनका कितना जबरदस्त, इन्होंने एक मंत्री को, जो Congress के मंत्री थे, उनको एरिया में नहीं घुसने दिया था। एक पुलिस का टॉप अधिकारी था, वो लोगों से क्या कहता था पुलिस महकमे से कि तूने सलूट क्यों नहीं किया, पूरी पैर उठा करके क्यों नहीं किया, पहरे को डांटना, इसको डांटना, लोगों से कहता था आते निकाल लेंगे, आंखें निकाल लेंगे, इस तरह पुलिस महकमे में बोलता था।
वो हमेशा क्या कहता था बड़े बड़े लोगों से, समाज सेवियों से कि एक थप्पड़ मारूंगा तभी मत दे थप्पड़, दे थप्पड़ तुम्हारा।
हम्म।
इस तरह लोगों के हाथ पैर तुड़वाने के लिए कहता था। बाबा बालकनाथ गए, बाबा बालकनाथ ने उनको तुरंत जवाब दिया और वो उस दिन से भूल गए।
हम्म।
उनको बचाने के लिए देश की बहुत बड़ी पार्टी की एक लीडर, महिला लीडर वो लगी थी, एक देश का बहुत बड़ा एडवोकेट जो आधी रात को खुलवा लेता कोर्ट, वो लगा था। तब भी बाबा राम जब वो दोबारा मिले, दोबारा फिर उनको उन्हीं की भाषा में जवाब दिया गया। ये भी ये है बाबा बालकनाथ। दूसरी आपको बता देना है, चांद बाबा और बालकनाथ जो है, इन्होंने वहाँ एक पिलर के रूप में काम किया और पूरे आप समझ लीजिए कि राजस्थान में इनकी चर्चा रही, कई विधानसभा सीटें इन्होंने कवरेज की। व्यक्तिगत जनाधार में आज की डेट में बाबा बालकनाथ भी जो राजस्थान के जन नेता हैं दो तीन, उसमें बाबा बालकनाथ भी प्रमुख रूप से हैं। दूसरी, बाबा बालकनाथ ने आज कहा का कि रावण का वध होगा, उन्होंने स्पष्ट कह दिया रावण का वध होगा।
हाँ। मैं मैं किसी को बख्शूंगा नहीं, बख्शूंगा नहीं।
दूसरा उन्होंने कहा मैं किसी को बख्शूंगा नहीं। दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि भारत पाक का मैच हम जीत रहे हैं, हम जीत रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा जितने लोगों ने वोट दिया सबको धन्यवाद दिया, जिन्होंने नहीं दिया उनको भी उन्होंने धन्यवाद दिया, महिलाओं को धन्यवाद दिया। उन्होंने ये भी कहा कि लगभग चाहे करीब 40 से लेकर के 48 दिन के बीच में अथक प्रयास किया है, एक एक को मैं धन्यवाद देता हूँ।
हम्म, ठीक है।
बाबा बालकनाथ ने ये भी कहा कि जिन्होंने अभी एक महिला को छेड़ा था उसको मैं छोड़ूंगा नहीं, घुस कर मारूंगा। ये बाबा बालकनाथ ने आपको बता रहे हैं, जैसे Yogi जी है वैसे दोनों लोग एक ही गुरु के हैं, एक ही संप्रदाय के हैं, नाथ संप्रदाय के।
हाँ, हाँ।
आपको क्लियर कर दें, नाथ संप्रदाय में कोई जातवाद नहीं होता है, उसमें सभी लोग, इनके यहाँ दलित भी महंत हुए हैं और हर जाति के लोग महंत हुए हैं और पूरे देश में बहुत ज़बरदस्त इनकी यूनिवर्सिटी है और हरियाणा में है वहाँ। दूसरा पहला अन्न क्षेत्र है जहाँ पे अन्न क्षेत्र एकाल लोगों को रही। सबसे पहली मदद आप समझ लीजिए सुनामी में उन्होंने भेजी थी, सबसे पहली मदद सुनामी में तमिलनाडु में भेजी थी। और आपको बता रहे हैं वहाँ दिवाली मनाई गई, पटाखे छोड़े गए हैं और मोदी जी का और भगवान राम का और इनका और Yogi जी की फोटोआं लेकर के उनके फेवर नारे लगे। उन्होंने ये भी कह दिया बाबा Yogi, दहशत जो लोग फैला रहे थे अभी तक गुंडा कर दी करते थे, उनको मैं छोड़ूंगा, बख्शूंगा नहीं।
ठीक, बख्शूंगा नहीं।
और अब जो स्थितियां हैं पूरे आपको बता रहे हैं कि राजस्थान में कई बड़े बड़े दरबे में चले गए हैं जो बदमाश थे, जिनके कट्टे से, चाकू से, जो डंडों से गहलोत के समय जो आप समझ लीजिए वहाँ आतंकवाद फैलाए थे, महिलाओं को छेड़ रहे थे, सब आप समझ लीजिए सब भाग रहे हैं, शहर छोड़ छोड़ भाग रहे हैं।
खत्म हो चुका है,
और आपको बता रहे हैं कि बहुत जल्द उनका वो सबका पतन होगा, ये बाबा ने कह दिया। हो सकता है कि बाबा वहाँ के चीफ मिनिस्टर बने या डिप्टी चीफ मिनिस्टर, आज नहीं तो कल जरूर होंगे।
ठीक है। तो पत्रकार जी, आपका अनुमान भी यही कह रहा है कि तिजारा में आतिशबाजियां ये दिखा रही है BJP की जीत, लेकिन अभी भी कुछ कहना मुश्किल है। हमें इंतजार करना होगा 3 दिसंबर का, और जो कि इस ये घड़ी बहुत जल्द आने वाली है। देखिए आज 27 नवंबर हो चुका है, अब 3 दिसंबर में काफी कम समय है। आप भी इंतजार कीजिए, हम भी आपको लगातार राजस्थान से अपडेट कराते रहेंगे। जो भी आपकी राय रखें पत्रकार जी, शुक्रिया आपका। आपकी जो भी राय हो, दर्शक अपनी राय कमेंट बॉक्स के जरिए हमें रखें। शुक्रिया।